Hello friends, welcome to twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दिल्ली होम गार्ड का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, दस हज़ार दो सौ पिचासी पोस्ट के लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र जारी किए गए हैं, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो ऑनलाइन फॉर्म है वो 24 जनवरी 2024 से स्टार्ट हो गए हैं। 13 फरवरी 2024 तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स आपको ये क्लियर होना चाहिए कि यहाँ पर friends proof of resident of Delhi आपको देना ज़रूरी है। मतलब दिल्ली के निवासी अगर आप हैं तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट 20 से 45 साल आपका यहाँ पर रहता है। अब इसके लिए फ्रेंड्स आपको आना होगा इस पोर्टल पर, जहां पर फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर एक लिंक मिलता है अप्लाई ऑनलाइन का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहला ऑप्शन है आपके एप्लीकेंट नेम का। तो आपको यहाँ पर आपके मैट्रिकुलेशन मार्कशीट के अकॉर्डिंग जो आपका नाम है, पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। नीचे आपको यहाँ पर देना है आपका फादर नेम या हस्बैंड नेम आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन जेंडर का है, जेंडर आपको देना होगा। यहाँ पर आपको आपकी मेल आईडी एंटर करनी है। इसके बाद कैटेगरी जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको आपकी जो हाइट है वो आपको यहाँ पर देनी है सेंटीमीटर में। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा और इसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर रिलेशन बताना है। तो यहाँ पर देखिए आप जिसका भी मोबाइल नंबर दे रहे हैं, जैसे आप अपना दे रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है सेल्फ एंटर कर देंगे। तो अगर आप यहाँ पर अपना दे रहे हैं तो सेल्फ एंटर कीजिए, फादर का दे रहे हैं तो फादर एंटर कीजिए। तो जिसका भी आप मोबाइल नंबर दे रहे हैं उनका रिलेशन क्या है मोबाइल नंबर से, वो जानकारी आपको देनी है। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके आधार कार्ड का। तो अपना आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर दे सकते हैं बारह डिजिट का। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपका सर्विस पीरियड कब से कब तक रहा है आप उसकी जानकारी देंगे। और आपका फ्रेंड्स जो ex central armed police force CAPF में है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप इसमें नो कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखिए इन दोनों ऑप्शंस में से जो भी आपका एप्लीकेबल है, एक्स सर्विसमैन का है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मान लीजिए आपका सीएपीएफ है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप दोनों में नो कर देंगे। इसके बाद है आपका DOB means date of birth. तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप इस कैलेंडर के माध्यम से आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपका एज क्राइटेरिया देखिए एक जनवरी 2024 को काउंट होकर आ जाएगा।
नीचे ऑप्शन है आपके कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है आपके प्रेजेंट का एड्रेस। तो पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं एड्रेस लाइन वन, एड्रेस लाइन टू में फ्रेंड्स आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये जो एड्रेस है वो आपको आपके अकॉर्डिंग देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर सिटी सेलेक्ट करना है। देखिए सिटी में सिर्फ दिल्ली का ही ऑप्शन आपको देखने को मिलता है और दिल्ली का जो भी आपका पिन कोड है वो आपको देना है और स्टेट में भी दिल्ली आपको सेलेक्ट करना है। अगर ये सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अगर ये अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे। अब इसमें देखिए प्रूफ ऑफ रेजिडेंस में आपको क्या क्या दे सकते हैं। तो देखिए वैलिड पासपोर्ट आप दे सकते हैं, इलेक्शन कमीशन का जो फोटो आईडी कार्ड होता है वो आप दे सकते हैं, करंट या वैलिड राशन कार्ड आप दे सकते हैं जिसमें आपका नाम या फोटोग्राफ हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपका वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं जो कि दिल्ली द्वारा यहाँ पर इशू हुआ हो। आपका कोई भी पीएसयू बैंक में, पब्लिक सेक्टर बैंक में फ्रेंड्स अकाउंट है तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे, या कोई भी सर्टिफिकेट आपके पास है जो कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट जीएनसीटी दिल्ली द्वारा इशू हुआ हो वो आपके रेजिडेंस प्रूफ के तौर पर मान्य होगा। तो यहाँ पर देखिए अब आपको टिक करना है। जैसे मान लीजिए आपके पास पासपोर्ट है तो आप पासपोर्ट का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, आपका पासपोर्ट नंबर आपको यहाँ पर देना होगा। अगर आपके पास मान लीजिए इलेक्शन कमीशन का फोटो आईडी कार्ड है तो आप वोटर आईडी यहाँ पर दे देंगे। अगर आपके पास मान लीजिए राशन कार्ड है तो आप यहाँ पर राशन कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, राशन कार्ड का नंबर दीजिए। ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास बैंक की पासबुक है तो आप बैंक की पासबुक की जानकारी मतलब अपना अकाउंट नंबर दे सकते हैं। और सर्टिफिकेट है आपके पास जो कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट का है तो आप उसका सर्टिफिकेट की जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि फ्रेंड्स आपके पास इनमें से क्या है वो आप जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। नीचे है एजुकेशनल डिटेल्स। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपका जो है मैट्रिकुलेशन और टेन प्लस टू देना मैंडेटरी है, मतलब बारहवीं क्लास पास आउट मांगा गया है। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो उस कंडीशन में आप टेंथ पास आउट भी हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। सब्जेक्ट ऑफ द एग्जामिनेशन आपको देना है, तो आपने कौन कौन सी सब्जेक्ट्स यहाँ पर पढ़ी हैं तो आप इस तरह से आपकी जितनी भी सब्जेक्ट्स हैं उसकी एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपके जो बोर्ड का नाम या यूनिवर्सिटी का नाम है वो आपको देना है। आपका फ्रेंड्स रोल नंबर आपको यहाँ पर देना होगा, ईयर ऑफ पासिंग आपको देना है, आपने इसको कब पास किया है, और इसके बाद परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है वो आपको देना है। अगर आपका सीजीपी सिस्टम है तो आप उसे कन्वर्ट करके परसेंटेज में मेंशन कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपकी जो टेन प्लस टू में सब्जेक्ट्स रही हैं वो आप यहाँ पर इस तरह से जो आपकी सब्जेक्ट्स हैं उनकी आप यहाँ पर एंट्री कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए सेम आपके बोर्ड का नाम, आपका रोल नंबर, आपका पासिंग ईयर क्या है, आपकी परसेंटेज क्या है, तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद देखिए डिग्री, पीजी डिग्री, कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है तो आप जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप ब्लैंक छोड़ेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है बोनस मार्क्स क्लेम। अगर आप बोनस मार्क्स लेना चाहते हैं, जैसे आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है, ए है, ए एंड बी है या ए बी और सी सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके अलावा नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली नो कर सकते हैं। आपके पास सर्टिफिकेट है बेसिक या एडवांस कोर्स का, तो देखिए पार्ट टाइम इंस्ट्रक्टर कोर्स आपने किया है, minimum two civil defence advance course आपने किया हुआ है, या कोई भी कोर्स आपने एनसीडीसी नागपुर से या सीटीआई बेंगलोर से किया है तो आप ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए, नहीं किया है तो आप नो कर सकते हैं। होमगार्ड वॉलंटियर अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं। और इसके बाद कब से कब तक आपका यहाँ पर होमगार्ड वॉलंटियर में रहा है आप उसकी जानकारी देंगे, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। सिविल डिफेंस वॉलंटियर है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, तो आप अपनी जानकारी दे सकते हैं, पीरियड ऑफ सर्विस देंगे, नहीं तो आप इसमें भी नो कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है फोटोग्राफ सिग्नेचर डॉक्यूमेंट अपलोड का। तो देखिए फोटोग्राफ जो होगी वो 20 से 50 केबी के जो साइज़ है उसमें आपको अपलोड करना है, सिग्नेचर 10 से 50 केबी में, और आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पर अपलोड करना है जिसका साइज़ आपको यहाँ पर दिया गया है 10 से 50 केबी। ये सब आपके जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड होंगे। और ये अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे एक टैब मिलता है प्रीव्यू का, आप प्रीव्यू वाले टैब पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा जनरेट एंड एंटर ओटीपी का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जनरेट करना है ओटीपी आपके मोबाइल या मेल आईडी पर, जिस पे भी आपको ओटीपी रिसीव होता है वो ओटीपी आप यहाँ पर एंटर करेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ से डिक्लेयर करेंगे। अगर आपको लगता है कोई भी एडिट आपको करना है तो आप एडिट कर सकते हैं। आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है, सभी डिटेल बिल्कुल सही है, तो ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद अब आपको पेमेंट करना है तो आप पे नाउ वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। इसके लिए आपको नीचे टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करना है और उसके बाद पे नाउ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स पेमेंट गेटवे ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। मल्टीपल ऑप्शन है, जैसे कार्ड का ऑप्शन है, यूपीआई का ऑप्शन है, क्यूआर कोड स्कैन करके भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। तो जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए आप कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो कार्ड डिटेल्स को यहाँ पर फिल कीजिए और उसके बाद आप प्रोसीड टू पे कर सकते हैं और अपने पेमेंट को वेरीफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब आपका पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा, इसके बाद देखिए आप यहाँ पर स्टेटस का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या पेमेंट रेफरेंस नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर आप लॉगिन करके अपने स्टेटस को चेक कर, ऐसे ही फ्रेंड्स अपने एप्लीकेशन फॉर्म को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ को डालकर। तो यहाँ पर जो आपकी प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाती है। तो मैंने आपको फ्रेंड्स पूरी प्रोसेस बता दी है कैसे आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इससे रिलेटेड जो भी जानकारी है वो आपको इसके ऑफिशियल पोर्टल पर देखने को मिल जाएगी। बाकी की जानकारी आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.